नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चंद्र वशिष्ठ और स्वागत है आप सभी का Vashisht Tech Talk में। गाइज, आज की इस video में मैं आप लोगों के साथ top five way to make money online in 2023 without any investment discuss करने वाला हूं और विदाउट किसी स्किल के। अगर आप लोग स्टूडेंट हो या फिर आप लोग जॉब करते हो और पार्ट टाइम वर्क के लिए ढूंढ रहे हो तो आप लोग इनमें से कोई भी तरीका यूज़ कर सकते हो और अपनी एक पार्ट टाइम इनकम स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं कि कौन से हैं वो top five way, make sure कि आप लोग video को एंड तक जरूर देखें। लेकिन video शुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं और आप लोगों का ऑनलाइन अर्निंग में इतना सा भी इंटरेस्ट है तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को दबाकर ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी कोई नई video आए तो उसके अपडेट आप लोगों को मिल सके। तो चलिए आज की video शुरू करते हैं। गाइस, जैसा कि मैंने कहा कि आज की इस video में मैं आप लोगों को पांच ऐसे तरीके बताऊंगा जिनको यूज़ करके आप लोग आज की डेट में 2023 में या फ्यूचर में भी आ, इनको यूज़ करके आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो। इनमें से बहुत से तरीके मैं खुद यूज़ करता हूं, तभी मैं आप लोगों को ये डिस्कस कर रहा हूं आप लोगों के साथ। मेरी लिस्ट में जो पहला तरीका है that is content writing. आप लोग content writing start कर सकते हो, आप लोग कंटेंट राइटर बन सकते हो और content writing करके आप लोग ऑनलाइन अर्न करना स्टार्ट कर सकते हो। अब बहुत से लोगों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि यार content writing, हमें तो content writing नहीं आती। तो गाइज content writing में देखिए, अगर आप लोगों को content writing आती है, अगर आप लोगों को लिखने का शौक है तो आप लोग अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो। ब्लॉग राइटिंग स्टिल जिंदा है अभी तक। अगर आप लोगों को content writing नहीं आती तो एक टूल है आज की डेट में जिसने काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा रखी हुई है। एआई बेस्ड एक टूल आया हुआ है चैट जीपीटी। आप लोगों में से बहुत से लोगों ने चैट जीपीटी का नाम ऑलरेडी सुन रखा होगा। चैट जीपीटी एक बहुत अच्छा टूल है। अगर आप लोगों को content writing नहीं भी आती तो आप लोग चैट जीपीटी को यूज़ करके कंटेंट लिख सकते हो। चैट जीपीटी बहुत ज़्यादा SIMPLE है। SIMPLE पर्टिकुलरली जिस टॉपिक के ऊपर आपने कंटेंट लिखना है आप लोगों ने वो कंटेंट डालना है और वहाँ पे उस कमांड दे देनी है कि मैंने इस पे ब्लॉग लिखना है। अब मैं चैट जीपीटी को यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ऑलरेडी मार्केट में बहुत सारी video पड़ी है चैट जीपीटी की। यहाँ पे रजिस्टर करना बिल्कुल फ्री है, आप लोग फ्री में यहाँ पे साइन इन कर सकते हो अपने जीमेल अकाउंट के साथ और फिर चैट जीपीटी को सवाल पूछ के ये गूगल से भी ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर देती है। ये इतनी उतना ही SIMPLE है जितना गूगल है। आप लोगों ने चैट जीपीटी के ऊपर कमांड लिखनी है कि मुझे इस पर्टिकुलर टॉपिक में कंटेंट चाहिए, उसके बाद चैट जीपीटी आप लोगों को खुद कंटेंट बना के दे देगी। आप लोगों ने उस कंटेंट को पढ़ना है और थोड़ा रीफॉर्मेट करना है और फिर आप लोग ब्लॉग उसको यूज़ कर सकते हो किसी वेबसाइट के लिए। किसी अगर आप लोग की क्लाइंट के लिए कंटेंट लिख रहे हो तो आप लोग उसकी वेबसाइट पे उसको यूज़ कर सकते हो। अगर आप लोग खुद का ब्लॉग लिख रहे हो तो आप लोग अपने खुद के ब्लॉग पे उसको अपलोड कर सकते हो, उस कंटेंट को यूज़ कर सकते हो। बस आप लोगों ने कुछ नहीं करना है, आप लोगों ने SIMPLE चैट जीपीटी को यूज़ करना है। ये सब कुछ फ्री का प्रोसेस है, ना किसी स्किल की ज़रूरत है। आप लोग बिना किसी स्किल के content writing start कर सकते हो आज की डेट में, और फिर content writing से आप लोग अच्छा खासा अमाउंट अर्न कर सकते हो, राइट। अगर ब्लॉगिंग की बात करूं तो there is to website, तो वहाँ पे अगर मैं ब्लॉगिंग की बात करूं तो एक ब्लॉगर डॉट कॉम वेबसाइट है और एक वर्डप्रेस डॉट कॉम वेबसाइट है, जहां पर आप लोग फ्री में अपना ब्लॉग start कर सकते हो। और फिर जब आप लोग एक बार अगर आप लोगों ने अपना ब्लॉग start कर दिया और आप लोग अपने ब्लॉग पे कंटेंट डालते गए तो विद इन टाइम वहाँ पे ट्रैफिक आएगा और फिर आप लोग वहाँ पर बहुत सारे तरीके आप लोगों को खुल जाएंगे जिन तरीकों को यूज़ करके आप लोग online अर्न कर, करना start कर सकते हो। बट ये बहुत SIMPLE है content writing, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट वे की तरफ, और जो मेरी लिस्ट में मैंने सेकंड वे रखा है that is affiliate marketing. Affiliate marketing का आप लोगों में से बहुत से लोग जानते होंगे, बट मैं यहाँ पे उस अमेजन और फ्लिपकार्ट या किसी ई कॉमर्स वेबसाइट की बात नहीं करूँगा। आप लोगों को पता है कि वहाँ से रेवेन्यू जनरेट करने के लिए आप लोगों की एक अच्छा खासा फ़ैन फॉलोइंग होना चाहिए, और फिर वहाँ पे जो टारगेट मिलते हैं आप लोग उन टारगेट्स को अगर अचीव करोगे तभी आप लोगों को उस affiliate marketing के थ्रू पैसा मिलता है। लेकिन जिस affiliate marketing की मैं बात कर रहा हूँ उसमें आप लोगों को कोई टारगेट नहीं मिलेगा। आप लोगों को आपने जितने रेफ़र किए, अगर आपने एक किया तो आप लोगों को एक ही कमीशन आ जाएगी, अगर आपने दस किए तो आप लोगों को दस की कमीशन आ जाएगी। मैं बात कर रहा हूँ ऐप्स की, affiliate marketing की। आप लोगों को पता है कि बहुत सारी ऐप्स हैं, बहुत सारी ऐसी ऐप्स हैं जो हमारी डेली लाइफ में यूज़ होती हैं। शॉपिंग की ऐप्स होगी, चाहे फिटनेस से रिलेटेड ऐप्स होगी, चाहे मैं बात करूं स्टॉक मार्केट में, स्टॉक मार्केट का बूम भी आज की डेट में बहुत ज़्यादा बढ़ा है, उसका क्रेज़ बहुत बढ़ रहा है। तो आप लोग उन ऐप्स की रेफरल प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो और फिर रेफरल प्रोग्राम को ज्वाइन करके आप लोग वहां पर उस ऐप्स को रेफ़र करके एज अ रिवार्ड कुछ अर्न कर सकते हो वहां पे। तो मैं यहाँ पे एक रेफरल प्रोग्राम की बात करूंगा, stock market. Guys, stock market एक तो बहुत अच्छा तरीका है आज की डेट में पैसा कमाने का। आप लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करके भी अर्निंग कर सकते हो और बहुत से लोग हैं जो स्टॉक मार्केट में जिनका इंटरेस्ट है आज की डेट में, बहुत से लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर आप लोग भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो जो, जो मेरी, मेरे हिसाब से दो ऐप्स जो मैं मुझे बहुत अच्छी लगती है, एंजल वन और अपस्टॉक। वैसे तो ग्रो भी है, कई बहुत सारी ऐप्स हैं जिनको यूज़ करके आप लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, बट मैं पर्सनली बोल-, बोलूँ तो मुझे दो लगती है। और ये अगर आप लोग ये कोई ऐप्स डाउनलोड करते हैं और उस इन ऐप्स को, इन ऐप्स का जो रेफरल प्रोग्राम है उसको ज्वाइन करते हो और अपने फ्रेंड सर्कल में इन ऐप्स को रेफ़र करते हो तो आप लोग पर रेफ़र मिनिमम 300 टू 500 अर्न कर सकते हो। आप लोगों ने कुछ नहीं करना है, आप लोगों ने सिर्फ रेफ़र करना है। और स्टॉक मार्केट में आज की डेट में बहुत से लोग इंटरेस्टेड हैं, बहुत से लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, बहुत से लोगों को पता नहीं है कि कहाँ पे इन्वेस्ट किया जाए और कैसे डीमैट ओपन किया जाए, और ये सारी ऐप्स आप लोगों को ये फैसिलिटी देती है। तो अगर आप लोग इनका रेफरल प्रोग्राम ज्वाइन करोगे तो आप लोग अच्छा खासा अमाउंट अर्न कर सकते हो।
राइट। तो affiliate marketing भी एक अच्छा तरीका है। ये मैंने सिर्फ आप लोगों को एग्जांपल दिया स्टॉक मार्केट का। आप लोग किसी भी ऐप्स को रेफ़र करके वहाँ से अर्न कर सकते हो। बहुत सारी ऐप्स आती हैं मार्केट में जो अपना रेफरल प्रोग्राम भी चलाती है। तो आप लोग ऐप्स की रेफरल प्रोग्राम को, ऐप्स की affiliate marketing कीजिए और वहाँ से भी आप लोग अच्छा खासा अमाउंट अर्न कर सकते हो, राइट। बढ़ते हैं थर्ड वे की तरफ, और जो मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे मैंने तरीका रखा है that is freelancing. Freelancing again अब आप लोग सोच रहे होंगे कि freelancing में अगेन स्किल की रिक्वायरमेंट होती है। गाइज freelancing इतनी भी टफ नहीं है। आ, यहाँ पे हाँ कुछ एक फील्ड में स्किल की ज़रूरत होती है। वो बोलते हैं कि अगर आप लोग जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, तो वही बात है। अगर आप लोगों के पास स्किल है, कोई बड़ा स्किल है, तो आप लोग यहाँ पर बहुत सारा पैसा अर्न कर सकते हो। मतलब यहाँ पे पर आवर बेस पे आपको लोगों को पेमेंट मिलती है। तो अगर आप लोगों के पास कोई अच्छा स्किल है तो आप लोग ज़्यादा चार्ज कर सकते हो। बट अगर आप लोगों के पास स्किल नहीं भी है तो आप लोग डाटा एंट्री करके, आप लोग वर्चुअल असिस्टेंट बन के, आप लोग social media मैनेजर बन के, content writing again मैंने बता दी, इन सब तरीकों को यूज़ करके, ये ऐसे तरीके हैं जो जिसके हम सब लोग फैमिलियर हैं। social media आप हमारे को हैंडल करना आता है, डाटा एंट्री मैक्सिमम लोग आज की डेट में जानते हैं। आप लोग वर्चुअल असिस्टेंसी दे सकते हो। वर्चुअल असिस्टेंसी तो बहुत ही ज़्यादा SIMPLE काम होता है कि आप लोग किसी का ट्रैवल बुकिंग करोगे, किसी की का कैलेंडर मेंटेन करोगे, आप लोगों ने उसकी फ़्लाइट बुक करनी है, होटल बुक करना है, जो भी ब्ला ब्ला होता है उसमें, वो सब कुछ आप लोगों ने उसका एज ए वर्चुअल असिस्टेंट बन के आप लोग वो चीज़ें कर सकते हो। और ये हम सब लोग करते हैं। social media marketing, Facebook वगैरह हम सब लोग चलाते हैं, इंस्टाग्राम हम सब लोग चलाते हैं। हमने लोगों का इंस्टाग्राम, फेसबुक वो हैंडल करना होता है, उनके जो लाइक कमेंट कमेंट आ रहे हैं उसको रिप्लाई करना होता है। बहुत सारी फील्ड है freelancing में। ये है कि आप लोगों को पर आवर इसमें रेट कम मिलता है, तो आप लोग freelancing में छोटी-छोटी ये सर्विसेज दे सकते हो। जो स्किल आपके पास हो उन उस स्किल को मतलब यूज़ करके आप लोग freelancing की हेल्प से अर्न कर सकते हो। मैं ऑलरेडी बहुत सारी वेबसाइट्स के बारे में बता चुका हूँ, टॉप फाइव freelancing वेबसाइट भी बताई थी मैंने, वीडियो का लिंक आई बटन पे भी आ रहा होगा और डिस्क्रिप्शन पे भी मैं उस video का लिंक दे दूंगा। वहाँ पर आप लोग freelancing करके अपनी सर्विस दे सकते हो, जो स्किल आप लोगों के पास हो उस सर्विस को ऑफर करके वहाँ से भी आप लोग अर्न करना स्टार्ट कर सकते हो, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट वे की तरफ, और मेरी लिस्ट में जो नंबर फोर पे मैंने तरीका रखा है that is online teaching. अब ये यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ऑनलाइन टीचिंग के लिए तो स्किल की ज़रूरत होती है। गाइज अगर आप लोग स्टूडेंट हो तो आप लोगों का कोई तो एक सब्जेक्ट मतलब ऐसा होगा जो आपका ऐसा लगता होगा आप लोगों को कि यार कि ये तो मेरा सब्जेक्ट है, मैं इसको हैंडल कर लूँगा। आप लोग उस सब्जेक्ट की ट्यूशन दे सकते हो, राइट। ऑनलाइन बहुत से प्लेटफॉर्म है, चलो आप लोगों का सब्जेक्ट भी क्लियर नहीं है वो भी छोड़ दो, आप लोग लोगों का होमवर्क कर सकते हो, लोग उनकी असाइनमेंट कंप्लीट करने में उनको हेल्प कर सकते हो। आ, बहुत सारी वेबसाइट है, आप लोग इंग्लिश सिखा सकते हो, अगर आप लोगों की इंग्लिश पे कमांड है तो आप लोग इंग्लिश सिखा सकते हो इंग्लिश के लिए कैमली। और अगर मैं बात करूँ होमवर्क के लिए जहाँ पे आप लोगों को असाइनमेंट मिलती है तो चेक डॉट कॉम एक वेबसाइट है जहाँ पर आप लोग लोग दूसरे लोगों का होमवर्क कर लो। हाँ, वो अपनी असाइनमेंट डालेंगे, आप लोगों को उनके असाइनमेंट रेडी करनी है जैसे जैसे वो आप लोगों को बोलेंगे, और वो आप लोगों को पर असाइनमेंट कुछ पे करेंगे। तो मतलब आप लोगों को लोगों का होमवर्क भी कर सकते हो दूसरे पर्सन का, आप उसको कुछ टीच भी कर सकते हो। आप लोग उसको मतलब लैंग्वेज की बात करूँ या बहुत सारी साइंस मैथ, बहुत सारी वेबसाइटें हैं जहाँ पर आप लोग ऑनलाइन टीचिंग कर सकते हो। या फिर अगर आप लोगों के पास वही अगेन वही बात आ गई कि अगर आप लोगों के पास स्किल है उस लेवल की, आप लोगों के पास कोई नॉलेज है, तो आप लोग अपना कोर्स, अपना ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट कर सकते हो। ऑनलाइन टीचिंग मैंने एक रखा है, इसमें बहुत सारी फील्ड निकल के आती है। जैसा कि मैंने कहा कि आप लोग होमवर्क कर लो, किसी को कुछ पढ़ा लो, कि किसी का फिर आप अगर बहुत अच्छा स्किल है तो आप लोग अपना कोर्स स्टार्ट कर लो। बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर आप लोग अपना कोर्स स्टार्ट कर सकते हो, लाइक यूडेमी हो गया, या माविन हो गया, फ्रंट रॉ हो गया, बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जिनको यू जहां पर आप लोग अपना कोर्स स्टार्ट कर सकते हो। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, वहाँ पे आप लोगों को उन प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री में रजिस्टर करना है खुद को, और अगेन फिर वहाँ पर आप लोगों को अपना कोर्स वो पूरा प्रोसीजर दे देंगे आप लोगों को। वहाँ पर बहुत ईजी सा होता है अपना कोर्स स्टार्ट करना, आप लोग वहाँ पर अपना कोर्स स्टार्ट कर सकते हो और उन प्लेटफॉर्म के ऊपर कोर्स को सेल कर सकते हो अपने को। फिर अगर स्टूडेंट एनरोल होंगे तो फिर डेफिनेटली आप लोग वहाँ पर कुछ ना कुछ ऑनलाइन अर्न करोगे। तो ऑनलाइन टीचिंग में भी बहुत सारी फील्ड निकल के आती है, आप लोग ऑनलाइन टीचिंग करके भी ऑनलाइन अर्न करना स्टार्ट कर सकते हो, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट वे की तरफ, और जो मेरी लिस्ट में नंबर फाइव पे मैंने वे रखा है दैट इज़ कंटेंट क्रिएशन. जी हाँ, आप लोग कंटेंट क्रिएशन को करके भी ऑनलाइन अर्न करना स्टार्ट कर सकते हो। आप लोगों ने आज की डेट में देखा होगा, इवन मैं मैं खुद एक कंटेंट क्रिएटर हूँ। <clears throat> आप लोग अपना खुद का यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर सकते हो, आप लोग अपना खुद का फेसबुक पेज स्टार्ट कर सकते हो, वहाँ पे आप लोग कंटेंट क्रिएट कर सकते हो, आप लोग इंस्टाग्राम पे अपना कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। मतलब आप लोग अपना खुद का कंटेंट, वो, वो कंटेंट आप लोगों का कुछ भी हो सकता है। आप लोग अपना व्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, आप लोग अपना कुकिंग का चैनल स्टार्ट कर सकते हो, आप लोग अपना टीचिंग का चैनल स्टार्ट कर सकते हो, कुछ पढ़ा सकते हो, कुछ बता सकते हो। व्लॉग आज की डेट में चल रहे हैं। आप लोग अगर घूमने का शौक़ है तो आप घूमते रहिए, आप लोग नई नई जगह एक्सप्लोर करते रहिए, आप लोग उसका चैनल स्टार्ट कर सकते हो। मतलब आप, आप लोगों को मीम्स बनाने आते हैं तो आप लोग मीम्स बनाइए, आप मतलब कुछ भी कर सकते हो। Content writing is also a good way to make money online. अब आप लोग सोचोगे कि content writing करेंगे तो यार यूट्यूब में तो उसका कुछ क्राइटेरिया है, तभी आप लोग उसको, तभी आप लोग वहाँ से अर्न करोगे। जो टाइम लगेगा वो तो लगता ही लगता है। इवन अगर आप लोग एक कंटेंट क्रिएटर बनते हो तो कंटेंट क्रिएशन में आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं अर्न करने के लिए। अगर आप लोग अपना जो भी, जैसा कि मैंने कहा कि आप लोग कुछ भी अपना स्टार्ट कर सकते हो, व्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, कुछ भी स्टार्ट कर सकते हो।
जब आप लोगों का एक बार धीरे धीरे, एकदम तो नहीं चलेगा, बट आप लोग कंटिन्यूसली उस पर काम करते रहिए, मेहनत रंग ज़रूर लाती है, कुछ ना कुछ टाइम बाद वो ज़रूर चलेगा और जब वो चलेगा तो वो आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन और खोल के देगा जिनको यूज़ करके आप लोग अर्न कर सकते हो। आप लोग स्पॉन्सरशिप से फिर अर्न कर सकते हो, आप लोग एडसेंस से अर्न कर सकते हो, आप लोग पेड प्रमोशनें कर सकते हो, मतलब बहुत कुछ ऑप्शन आ जाते हैं। एक बार अगर आप लोग सक्सेसफुल कंटेंट क्रिएटर बन जाओ तो फिर लोग आप लोगों के पास आएंगे कि हमारे लिए ये काम कर दो, और फिर आप लोग बहुत सारे तरीके ओपन हो जाते हैं अर्निंग के, तो आप लोग कंटेंट क्रिएटर भी बन सकते हो, राइट। तो गाइज ये थे five way to make money online. अगर आप लोगों को video अच्छी लगी हो तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपका एक लाइक और एक शेयर मुझे बहुत सपोर्ट करेगा और मुझे मोटिवेट करेगा आप लोगों के लिए नया नया कंटेंट लाने के लिए। तो आज की video में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।